हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का चैनल में द बी आई टी एन में। और आप देख रहे हैं Traction का जो सिलेबस, मैंने सिलेबस बेस्ड जो फिफ्थ सेमेस्टर के इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट्स हैं, है ना, diploma के स्टूडेंट्स, वो उन पे उनका जो सिलेबस है Traction का उसी पे बेस्ड बनाया है ये वीडियो। ये अभी एक दो साल पहले ही इंट्रोड्यूस हुआ है ये सिलेबस, तो बहुत जगह ये इसका मटेरियल मिलता नहीं है, अवेलेबल नहीं है। अगर आपको पढ़ रहे में दिक्कत हो रही है, कॉलेजेस में भी अगर ये समझ नहीं आ रहा है या फिर मटेरियल नहीं मिल रहा है, तो आप इस वीडियो से देख सकते हैं। अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो, और यह चैनल को अगर नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर देना वीडियो को और शेयर भी कर देना। और सब्सक्राइब करते हो चैनल को तो और भी ये जो चैप्टर्स मैंने मैंने बनाए हैं इलेक्ट्रिकल के, उनके वीडियोस भी देखने के लिए बेल आइकन भी चाहो तो दबा सकते हो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो। चलिए स्टार्ट करते हैं ये चैप्टर जो electric locomotives and auxiliary equipments जो फोर्थ चैप्टर है। पहले भी बता चुका हूँ मैं, एग्जैक्टली जो सिलेबस में टॉपिक्स दिए हुए हैं उन्हीं पे बेस्ड मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो आपको इधर उधर कहीं पे भी देखने की ज़रूरत नहीं है। जो भी चीज़ें हैं एग्ज़ाम के बेसिस से, एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट, वो सारा इस वीडियो में कवर्ड है। आपको अगर लेक्चर का नोट्स चाहिए, हैंड रिटन नोट्स, तो वीडियो के बीच में मैं कहीं नंबर भी बता दूंगा आपको टेलीग्राम का, वहाँ से आप लोग मैसेज करके हमें रिक्वेस्ट कर सकते हैं, मांग सकते हैं, ठीक है। नाउ comment करके भी बता सकते हैं कि आपको चाहिए नोट्स वो। अब स्टार्ट करते हैं चैप्टर फोर नंबर में क्या है। इसका पहला टॉपिक जो है वो है क्लासिफिकेशन ऑफ इलेक्ट्रिक locomotives. इसको जब पहली बार सिलेबस लॉन्च हुआ था 2019 में Traction का diploma के बच्चों में, तो उस समय ये टॉपिक की नाम थी नोमेनक्लेचर ऑफ इलेक्ट्रिक locomotives. तो यही दोनों चीज़ सेम है। अब क्लासिफिकेशन करते हैं locomotive का चार बेसिस पे, है ना, चार जो बेसिस है, मतलब चार तरीके से क्लासीफाई करते हैं इलेक्ट्रिक locomotives को। तो पहला क्या है कि on the basis of track, मतलब कौन सा ट्रैक यूज़ करता है कोई locomotive, कौन से ट्रैक्स में चलने के लिए, मतलब ट्रैक मतलब पटरी, कौन से टाइप का ट्रैक में चलने के लिए वो locomotive को बनाया गया है। दूसरा क्या है कि on the basis of power generation, मतलब किस तरह की पावर जनरेशन पे काम कर रही है locomotives, है ना। तीसरा है work it is used for, कि मतलब कौन से वर्क के लिए, पर्पस क्या है locomotives का, locomotives क्या मालगाड़ी खींचने के लिए है मतलब, या पैसेंजर गाड़ी खींचने के लिए है, उसके लिए। पांचवा क्या है, पावर इट डेवलप्स, मतलब ये कितनी पावर डेवलप करती है locomotive. ये पाँच सॉरी चार है, चार कैटेगरी का ऐसा क्लासिफिकेशन है। अब पहला जो है कि on the basis of On the basis of track में चार तरीका क्लासिफिकेशन है। कौन कौन सा? तो वो है डब्लू डब्लू फोर होता है ब्रॉड गेज या वाइड गेज इसको कहते हैं। इसका मतलब है कि दो गेज का मतलब होता है, जैसे वाइड गेज का मतलब होता है, ये समझ लो कि ऐसी दो पटरियाँ हैं। मैं थोड़ा सा इसको नीचे ले चलता हूँ, यहाँ पे बनाता हूँ, ठीक है। यहाँ से देखो आप लोग, ये ब्रॉड गेज का कहने का मतलब है, अगर डब्लू वाले की बात करें तो ये इस तरह की कोई पटरी है, है ना, ये रेल की पटरी होगी, ठीक है। ये तो ब्रॉड गेज कहने का मतलब है कि दोनों रेल्स के बीच की जो दूरी होगी वही दूरी यहाँ पे लिखा हुआ, ये डिस्टेंस लिखा हुआ one point one seven metre, six seven metre. ये क्या है, one point six seven metre होगी ब्रॉड गेज की। ये इसमें सबसे ज़्यादा किसी में जो दूरी होती है, सबसे चौड़ा, ज़्यादा चौड़ा जो पटरी होता है वो होता है ब्रॉड गेज का ही, डब्ल्यू फोर वाइड। वाई से इंडिकेट करते हैं मीटर गेज, मतलब कि ये जो यहाँ पे दोनों रेल्स के बीच की पटरी के बीच में जो दूरी होती है, दोनों पटरियों के बीच की जो दूरी होती है वो होता है एक मीटर। तीसरा है जेड, जेड माने कि नैरो गेज, है ना। नैरो गेज में जो दूरी होती है दोनों रेल्स के बीच में वो 2.5 फीट होती है। और नैरोअर गेज को रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एन से, उसमें जो दोनों गेज के बीच की दूरी होती है, दोनों रेल्स या पटरी में जो दूरी होती है वो दो फीट की होती है। तो ये पहला जो है आपने देख लिया कि पहला वाला जो क्लासिफिकेशन है on the basis of track वो किस किस तरह से है। पहला लेटर, पहले जो इसमें लेटर्स हैं वो डब्लू हैं, वाई हैं, जेड हैं, एन है, है ना। उसके बाद नेक्स्ट आता है classification on the basis of power generation. Power generation जो होती है, जिस पे बेस चलती है locomotives, वो पाँच तरीके का, इन पाँच तरीके का। पहला क्या है, डीजल इंजन हो सकता है, है ना, डीजल इंजन हो सकता है locomotive. दूसरा क्या हो सकता है, वो locomotive को बनाया गया है वो चलेगा डीसी पे बेस्ड, डीसी पे, उसको रिप्रेजेंट क्या करते हैं, सी से। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, तो उसको सी से रिप्रेजेंट करते हैं, है ना। उसके बाद तीसरा क्या हो सकता है कि वो locomotive जो बनाई गई है वो एसी पे चले, एसी अल्टरनेटिंग करंट पे, उसको रिप्रेजेंट करते हैं ए से। चौथा क्या हो सकता है कि डीसी या एसी दोनों पे वो चल सकती है locomotives, है ना, दोनों पे चल सकती है। मतलब क्या है, उसको रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग सी ए से, यहाँ पे दिख रहा है आपको सी ए से। और पांचवा होता है कि बैटरी से चल सकती है वो locomotive, तो वहाँ पे लिखा होता है बैटरी के लिए बी, है ना। ये इधर पांच तरह का क्लासिफिकेशन है on the basis of power generation. अब नेक्स्ट देखते हैं work it is used for. ये work it is used for है ना, कौन कौन से वर्क के लिए इस locomotives को यूज़ किया जा सकता है। तो पहला क्या है, goods, G for goods, G for goods है, मतलब कि ये locomotives गुड्स यानी मालगाड़ी के माल रेलगाड़ी में होती है ना, माल गाड़ी एक पैसेंजर गाड़ी, तो जी फोर गुड्स, मतलब ये locomotives उन उन कोचेज में लगा सकते हैं जिससे माल ढोना है, मतलब माल गाड़ी के लिए यूज ये, ये वाला locomotive यूज़ होगा। दूसरा क्या है, पी फोर पैसेंजर, पैसेंजर के लिए locomotive यूज़ होगा जो उसको पी से डिनोट करेंगे। एम फोर होता है मिक्स्ड, मिक्स्ड में होता है कि ये गुड्स के लिए भी यूज हो सकता है और पैसेंजर के लिए भी यूज हो सकता है, मिक्स्ड का मतलब होता है। एस फोर होता है सेंटर, ऐसे locomotive जिसमें अगर एस लिखा हो उसका मतलब होता है कि ये फिर से अगेन गुड्स के लिए भी है पैसेंजर के लिए, लेकिन यहाँ पे हम लोग चेंज कर सकते हैं सेम locomotive के कुछ फंक्शनिंग को कि वो कभी गुड्स हो जाएगा और कभी पैसेंजर हो जाएगा। तो ये चार तरह का क्लासिफिकेशन यहाँ पर है। अब लास्ट का है जो, वो लास्ट वाला है हमारा पावर इट डेवलप्स, है ना। तो यहाँ पे सिंपली आप याद रखें, मैं एग्जांपल जब बताऊंगा तो क्लियर हो जाएगा कि ए जहाँ पे लिखा हो वो समझ लीजिए वो हंड्रेड है, बी हो तो टू हंड्रेड है, सी हो तो थ्री हंड्रेड है, डी हो तो फोर हंड्रेड है, और ये क्या है एच पी में सब हॉर्स पावर में एच पी एच पी ऐसा ही बढ़ता जाएगा, डी के बाद ई, ई के बाद एफ, मतलब ऐसे सौ सौ करके बढ़ता जाएगा। तो ये हमारा on the basis of different categories classification हुआ इलेक्ट्रिक locomotives का। अब देखते हैं इसके बाद एक एग्जाम्पल, जैसे फॉर एग्जाम्पल क्या लिखा हुआ है यहाँ पे W D M three A, मतलब अगर किसी locomotive में अगर आपको ध्यान हो ऐसा, तो locomotives में अगर मैंने पिक्चर यहाँ पे नहीं डाली है, कोशिश करी थी शायद पता नहीं क्या हो गया, एडिटिंग में प्रॉब्लम हो गई। मतलब अगर locomotives में आप देखेंगे तो उसमें कहीं ना कहीं इस तरह का कोड लिखा होता है W D M three A W A P ऐसा कुछ तर करके। तो इसका मतलब ही होता है, यही बताता है कि ये किस किस तरह का क्लासिफिकेशन, जो चारों क्लासिफिकेशन पढ़े on the basis of track, on the basis of power generation, on the basis of work it is used for, on the basis of power it develops, मतलब यही जो है कोड, यही कोड बताता है हमें कि ये वाला कोड locomotives का ही बताता है कि कौन-कौन से इसमें क्लासिफिकेशन किस तरह के हुए हैं। तो पहला जो लेटर है वो डब्लू बता रहा है। डब्लू मतलब क्या पढ़े हम लोग की वाइड गेज या ब्रॉड गेज, ब्रॉड गेज पढ़े हैं ना। ब्रॉड गेज कहने का मतलब है कि इसमें जो पटरी की दूरी होगी, पटरी में जो रेल्स की दूरी होगी वो 1.67 मीटर होगी, है ना, 1.67 मीटर होगी। वैसे पटरी में ये locomotive चलेगा, ठीक है। मतलब क्या है, ये डब्लू फोर क्या लिख सकते हैं हम लोग, ब्रॉड गेज। डी फोर क्या लिखा था, डी फोर लिखा था हम लोगों ने, पीछे चल के देख लेते हैं। डी फोर क्या है, डीजल इंजन, आपको याद होगा तो, ठीक है। डी फोर क्या होगा, डीजल इंजन।
ठीक है। एम फोर क्या होता है? मिक्स्ड, मतलब कि ये गुड्स के लिए भी चलाई जा सकती है और पैसेंजर के लिए भी चलाई जा सकती है ये ट्रेन। अब थ्री ए का क्या मतलब है? थ्री तो थ्री है, ए का मतलब मैंने बताया कि हंड्रेड होता है, और हंड्रेड के साथ क्या एच पी, मतलब ये locomotive है जो इकतीस सौ हॉर्स पावर डेवलप करेगी। अब अगर हम लोग इसको लिखना चाहें तो इसका नाम कैसे लिख सकते हैं कि this locomotives is wide gauge, है ना, wide gauge diesel engine mixed thirty one hundred H P power, इसको इधर अगर मिटा दूं मैं, एच पी पावर लोको, या पावर नहीं लिखते हैं, सिंपली क्या लिखेंगे, locomotives. तो ये इसका नोमेनक्लेचर हो गया, है ना। ये नोमेनक्लेचर भी पूछ ले अगर तो आपको मैंने बता दिया। हालांकि क्लासिफिकेशन पिछले यहीं तक हम लोगों को ये क्लासिफिकेशन बस यही है, ठीक है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर के भी नोट्स बना सकते हैं, सेम चीज़ है, कोई भी कम बेशी नहीं है। थोड़ी बहुत टॉपिक्स ज़्यादा होंगे वहाँ पे नोट्स में, टॉपिक्स इन द सेंस की एक्सप्लेनेशन वहाँ पे होगा, जो यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ वो वहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा आपको, तो नोट्स वहाँ पे इस तरह से मिलेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, क्लासिफिकेशन हो गया। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, वो बनाने के लिए कहता हूँ कि आप क्या करो कि ये वाला को आप लोग बना लेना। चलो मैं बताता हूँ क्या बनाना है आप लोगों को, ठीक है। इसका नोमेनक्लेचर आप लोग लिखने की कोशिश करना, W A P five D. ये अगर locomotive में कुछ इस तरह का लिखा होगा तो आप लोग बताएं, comment में करके लिख करके बता देना कि ये किस तरह का locomotive होगा, इसका नाम हम लोग क्या देंगे। ये नोमेनक्लेचर लिखना है हम लोगों को, नोमेनक्लेचर, नोमेनक्लेचर क्या होगा इसको, इसका, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या है। इसके बाद हम लोगों को पढ़ना है नेक्स्ट टॉपिक में auxiliaries of traction motor, sorry auxiliaries of traction system, है ना। Auxiliaries का मतलब क्या होता है, सिंपली सबसे पहले समझो, Auxilary का मतलब होता है बाहरी तत्व, मतलब बाहरी जो होता है, मतलब मेन Traction सिस्टम के अलावा जो इक्विपमेंट्स यूज़ कर रहे हैं उसको हम लोग बोलते हैं Auxiliaries, है ना। मेन Traction इक्विपमेंट क्या है, मेन तो Traction मोटर होता है, है ना, ड्राइव्स होता है, ड्राइव्स या मोटर होता है जो मैंने बताया आपको। लेकिन इसके अलावा जो इक्विपमेंट्स यूज़ कर रहे हैं, अलावा इक्विपमेंट्स हो भी सकते हैं, वो भी मोटर्स ही हो सकते हैं, लेकिन Traction मोटर होता है जो कि व्हील को ड्राइव करता है, जो व्हील को घुमाता है, उसकी बात कर रहे हैं। उसके अलावा कोई इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं या फिर और भी छोटे मोटे मोटर्स यूज़ कर रहे हैं, उनको सभी को क्या बोलेंगे, Auxiliaries, है ना।
और यही सारे को कलेक्टिवली हम लोग कहते हैं क्या, ऑक्सिलरीज। वो कौन कौन से हो सकते हैं Auxiliaries? ट्रांसफार्मर हो सकते हैं। ट्रांसफार्मर हो सकता है कि नहीं locomotive में? डेफिनेटली हो सकता है, स्टेप डाउन स्टेप अप करने के लिए वोल्टेज को, है कि नहीं। फेज कन्वर्टर हो सकता है, मतलब सिंगल फेज से थ्री फेज में अगर चाहिए हम लोगों को तो वो कन्वर्टर हो सकता है। स्टार्टिंग रेजिस्टेंस हो सकता है, मोटर को स्टार्टर करने के लिए स्टार्टिंग रेजिस्टेंस आपने पढ़ा होगा तो वो हो सकता है, अपने मशीन में ये पढ़ाई जाती है। फिर रेक्टिफायर हो सकता है, अगर एसी से हमें डीसी चाहिए चेंज करना तो उसके लिए रेक्टिफायर्स चाहिए होगा, रेक्टिफायर्स हो सकता है। स्मूदिंग रिएक्टर हो सकता है, फ्रीक्वेंसी कन्वर्टर हो सकता है। मतलब कि मैंने आपको बताया था कि एसी में दो यूज़ होता है, दो तरीके का वोल्टेज। एक तो होता है जो फिफ्टीन, सॉरी, एक होता है कितना, फिफ्टीन किलो वोल्ट और sixteen, sixteen point, one seven hertz, और दूसरा होता है twenty five kilo volt twenty five hertz. तो यहाँ पे आप देखिए कि ये वाला पोर्शन में हमें फ्रीक्वेंसी भी चेंज चाहिए होता है फिफ्टी से, तो फ्रीक्वेंसी कन्वर्टर भी हो सकता है। अब इसके बाद डायनेमिक ब्रेकिंग रेजिस्टेंस भी हो सकता है, मतलब ब्रेक अप्लाई करते हैं। पिछले वीडियो में हम लोग पिछले चैप्टर में देखा है ब्रेक्स कैसे कैसे अप्लाई करते हैं और वहाँ पे ब्रेकिंग रेजिस्टेंस भी लगाते हैं in case of dynamic braking. तो डायनेमिक ब्रेकिंग रेजिस्टेंस भी लगा सकते हैं हम लोग, या फिर braking resistance, dynamic braking resistance या फिर ब्रेकिंग रेजिस्टेंस, है ना। तो इतने तरह का ऑक्सिलरीज होता है। अब इस बस Auxilary यहीं तक नहीं रुकता है, Auxilary यहाँ के बाद भी होता है, जो कि ट्रांसफार्मर का इंडिविजुअल Auxilary होता है, किसी मोटर का इंडिविजुअल Auxilary होता है, रेक्टिफायर का इंडिविजुअल, इंडिविजुअल क्या होता है, Auxilary होता है। मतलब क्यों होता है वो समझाना चाह रहा हूँ। अब ऑक्सिलरीज ऑफ ट्रांसफार्मर की बात करते हैं, उससे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि इनका भी Auxilary क्यों ज़रूरत पड़ता है। ट्रांसफार्मर वर्क कर रहा है, अब ट्रांसफार्मर वर्क करेगा तो ये हीट होएगा, हीट होएगा तो गर्म होएगा, तो गर्म होना हमारे लिए डिजायरेबल फीचर नहीं है। उसी तरह से रेक्टिफायर ब्लॉक्स अगर काम करेंगे तो रेक्टिफायर भी क्या करेंगे, हीट हो जाएंगे। अब हीट हो जाएंगे तो ये अच्छे से फंक्शनिंग नहीं करेंगे, मतलब रिपल्स देना ज़्यादा कर देंगे, ठीक है। फेज कन्वर्टर है तो वहाँ पे भी चाहिए हम लोग सबसे। फिर डायनेमिक रेजिस्टेंस और ब्रेकिंग, ब्रेकिंग रेजिस्टेंस में पावर लॉस होता है, तो पावर लॉस होता है आई स्क्वायर आर से। अब ये पावर लॉस होगा तो in the form of heat loss होगा, आई स्क्वायर आर टी। अब हीट के फॉर्म में अगर लॉस होता है तो अगेन यहाँ पे हीटिंग होगी, गर्म होने लगेगा। डायनेमिक ब्रेकिंग जो रेजिस्टेंस है वो भी डिजायरेबल नहीं है। तो इन सब के गर्म होते हुए नेचर को, इन सबको ठंडा करने के लिए या तो फ़ैन चाहिए होता है, और फ़ैन को ही यहाँ पर हम लोग बोल रहे हैं मोर टेक्निकल वर्ड में ब्लोअर्स। ब्लोअर्स, ब्लोअर्स क्या होता है, एक तरह का फ़ैन ही होता है जो कि हाई प्रेशर में, हाई प्रेशर में एयर को रिलीज़ करता है, है ना, एयर को ब्लास्ट करता है, एयर को देता है। उसकी वजह से क्या होता है कि हमारा ये जो है ठंडा हो जाता है अचानक से, झटके से, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के लिए स्टार्टिंग रेजिस्टेंस के लिए भी फ़ैन या एयर ब्लोअर चाहिए, तो इन सब चीज़ों के लिए भी एक्स्ट्रा Auxilary चाहिए होता है। चलिए ये देखते हैं वो Auxilary क्या है। देखो ये क्या है, transformer oil circuiting circulating pump, ये Auxilary ऑफ ट्रांसफार्मर की बात कर रहे हैं हम लोग। दो तरह का होता है Auxilary इसमें, एक तो ट्रांसफार्मर ऑयल सर्कुलेटिंग पंप और दूसरा होता है transformer oil cooling radiating blower, है ना। मतलब ट्रांसफार्मर के ऑयल को यहाँ पे कूल करते हैं और यहाँ पे सर्कुलेट करते हैं पंप, उसके लिए सर्कुलेटिंग पंप होता है, वो भी एक Auxilary है। अब क्या करता है, ऑयल सर्कुलेटिंग पंप है वो प्रोवाइड करता है हमारा, वो प्रोवाइड करता है हमारा पहला जो क्या है इंसुलेशन प्रोवाइड करता है, है ना, insulation between tank and वो जो कंडक्टर उसमें है उसमें उसको उन दोनों के बीच में। दूसरी बात है कि cooling of heat generated in surrounding, मतलब अगर ये ऑयल है, ऑयल पंप है, सर्कुलेटिंग ऑयल पंप है, तो ये जो सराउंडिंग में उसके उस, उस पंप के सराउंडिंग में जो हीट होंगे उनको भी ठंडा करेगा, उनको भी कूल डाउन करेगा। उसके बाद नॉर्मल टेम्परेचर में भी रखता है ये किसको, ट्रांसफार्मर को, इन केस ऑफ हीटिंग या फिर इन केस ऑफ ओवरलोडिंग की अगर बात करें तो ये है ट्रांसफार्मर ऑयल सर्कुलेटिंग पंप का काम। दूसरा transformer oil cooling radiating blower का काम क्या है कि ये क्या होता है कि ऑयल सर्कुलेटिंग पंप जो होता है वो radiator through radiator through radiator होकर के टॉप ऑफ द ट्रांसफार्मर जाता है, जहाँ पे ठंडा किया जाता है उसको, उस ऑयल को। मतलब सबसे पहले तो समझे कि सर्कुलेटिंग पंप में ऑयल जा रहा है, अब वो धीरे धीरे भी हीट हो जाएगा ना दूसरे को ठंडा करते करते। अब उस ठंडे उस ऑयल को भी तो हमें ठंडा करना है, तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं transformer oil cooling radiating blower, ठीक है। ये Auxilary ऑफ ट्रांसफार्मर हो गया। अब देखते हैं Auxilary ऑफ रेक्टिफायर ब्लॉक क्या होता है। रेक्टिफायर ब्लॉक मैंने बताया आपको कि रेक्टिफायर ब्लॉक चाहिए होता है क्यों, क्योंकि एसी से अगर हम लोग डीसी में चेंज करना चाहते हैं पावर को तो उसके लिए रेक्टिफायर ब्लॉक चाहिए। अब रेक्टिफायर्स ब्लॉक्स के लिए चेंज तो कर देंगे रेक्टिफायर ब्लॉक से, लेकिन समस्या क्या है कि ये रेक्टिफायर भी हीट होने लगते हैं, गर्म होने लगते हैं, तो प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं करेंगे, है ना, तो वो डिज़ायरेबल नहीं है। अब उसको हटाने के लिए हमें यहाँ पे फिर से डालना पड़ता है ब्लोअर। तो क्या होता है कि वन ब्लोअर हर रेक्टिफायर ब्लॉक में हम लोगों को लगाना पड़ता है, ईच रेक्टिफायर ब्लॉक में, ताकि हर एक रेक्टिफायर जो है वो ठंडा रहे, ठीक है।
हर एक रेक्टिफायर जो हो वो ठंडा रहे। अब रेक्टिफ क्योंकि क्यों ठंडा रखना है और या फिर क्यों गर्म हो जाता है रेक्टिफायर्स, आप ये समझिए। रेक्टिफायर क्या होता है, वो सेमीकंडक्टर डिवाइसेस से मिल करके बनते हैं, बेसिकली डायोड से मिल करके बनते हैं, है कि नहीं। रेक्टिफायर अगर डायोड या थायरिस्टर से मिल करके बनेंगे तो वो सेमीकंडक्टर डिवाइसेस हैं और वो हीट से बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, मतलब हीट मिलने के बाद उनका कंडक्टिंग नेचर चेंज हो जाता है। अब जो कंडक्शन पहले कर रहे थे नॉर्मल स्टेट में, वो कंडक्शन नहीं, दूसरे कंडक्शन को करने लगे, मतलब ज़्यादा कंडक्टिव हो जाएंगे, है ना, उनका रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। इस केस में हम लोगों को नहीं चाहिए होता है, ये डिज़ायरेबल नहीं होती है। सो इसे हम लोग ठंडा रखने का प्रयास करते हैं। वो ठंडा कैसे रखते हैं कि हर एक रेक्टिफायर ब्लॉक में एक एक ब्लोअर हम लोग दे देते हैं। One blower is blower is provided on each rectifier block. समझ गए? चलिए आ जाओ नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। इनके अलावा और कौन-कौन सा ऑक्सिलरीज है, है ना, अदर ऑक्सिलरीज। पहला क्या है, एयर कंप्रेशर। एयर कंप्रेशर हर जगह पे यूज़ हो सकता है, कहीं पे भी, है ना, जहाँ पे भी हीट, अ, या फिर हीट नहीं, यहाँ पे सॉरी एयर कंप्रेशर से हम लोग एयर को कंप्रेस्ड फॉर्म में यूज़ करते हैं, मतलब, अ, प्रेशर, प्रेशराइज्ड एयर को यूज़ करते हैं हम लोग डिफरेंट डिफरेंट वर्क्स के लिए। क्या जैसे कैसे ट्रेन ब्रेक्स के लिए, ब्रेक लगाने के लिए एयर कंप्रेशन को यूज़ करते हैं। फॉर रेजिंग पेंटोग्राफ्स, पेंटोग्राफ का सॉरी यहाँ पे स्पेलिंग गलत लिख दिया हुआ है, ये पेंटो ऐसे P A N T O होता है, है ना, पेंटोग्राफ, ठीक है। पेंटोग्राफ को क्या करने के लिए, उठाने के लिए, है ना, पेंटोग्राफ आप समझते हैं ना, ये अगर locomotives है, ठीक है, ये locomotives है और ये ओवरहेड लाइन है ओ एच ई, तो यहाँ से ऐसा लगा होता है जो कि कलेक्ट करता है करंट को, इसी को पेंटोग्राफ बोलते हैं। अब इसको उठाने के लिए, ये इसको इसमें टच कराने के लिए इधर से स्प्रिंग लगा होता है और स्प्रिंग को हेल्प करते हैं हम लोग एयर कंप्रेशन से, तब जाकर यहाँ ऐसे उठाता है इसको और ये टच रहता है ऐसे और यहाँ से प्रेशर दे करके रखता है ये, ताकि ये स्लाइडिंग होने के टाइम में इसमें कांटेक्ट ना छूटे। तो यहाँ पे यूज़ होता है एयर कंप्रेशन। तीसरा क्या है, for operating power switch gear inside locos such as power contactor, change over switches and wind screen wiper, है ना, विंड स्क्रीन वाइपर के लिए यूज़ कर सकते हैं। दूसरा और क्या क्या यूज़ करते हैं एयर कंप्रेशर को, एयर कंप्रेशन को स्विच गियर, जो भी स्विच सिस्टम हम लोगों को अब नीचे अंदर में दिया होता है वहाँ पे भी उसको यूज़ करते हैं, ठीक है, एयर कंप्रेसर को। या फिर पावर कॉन्टैक्टर, किसी कॉन्टैक्ट को बनाने के लिए, किसी कॉन्टैक्ट को छोड़ने के लिए, मतलब ट्रेन के अंदर, है ना, locomotives के अंदर यही सब चीज़ें यूज़ करते हैं। दूसरा क्या है, वैक्यूम पंप यूज़ करते हैं हम लोग। डायनेमिक ब्रेकिंग रेजिस्टेंस आपको बता दिया, कूलिंग ब्लोअर, इनका कूलिंग ब्लोअर यूज़ करते हैं। फिर स्टार्टिंग रेजिस्टेंस जो होता है, मोटर को स्टार्ट करने का जो रेजिस्टेंस लगाते हैं उसका कूलिंग ब्लोअर को यूज़ करते हैं हम लोग। तो ये सब चीज़ें हैं जो अदर ऑक्सिलरीज हैं apart from two auxiliaries, transformer auxiliaries और रेक्टिफायर ब्लॉक का Auxilary है। आ जाओ नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट कमाल की चीज़ ये है, कि करंट कलेक्टिंग मेथड, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आ सकता है, आई गेस सो, आना चाहिए। तीन तरह का करंट कलेक्टिंग मेथड होता है locomotives में। पहला ट्रॉली कलेक्टर, या ट्रॉली का ही नाम है क्या, पोल कलेक्टर। दूसरा होता है बो कलेक्टर, तीसरा होता है पेंटोग्राफ। फिर से यहाँ पे एक पेंटो का गलत स्पेलिंग लिख दिया यार, P A N T O, pantograph collector. तीन तरह का कलेक्टर होता है। कलेक्टर का से बेसिकली का क्या कहने का मतलब है कि ये इससे हम लोग करंट को कलेक्ट करते हैं, है ना। करंट को कलेक्ट करके locomotive में देना है कि नहीं, locomotive में करंट देंगे तभी ही चलेगा। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं एक एक करके। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ट्रॉली पोल कलेक्टर क्या है उसके बारे में देखते हैं। ट्रॉली या फिर पोल कलेक्टर, देखो सबसे पहले डायग्राम में देखो क्या है, इस तरह का ये ट्रॉली या पोल कलेक्टर दिखता है। क्या होता है, ये ओवरहेड लाइन है, है ना, ये ओवरहेड लाइन है, ठीक है। ये ओवरहेड लाइन में इस तरह का ग्रूव्ड, मतलब ये आप देख सकते हो किस तरह का ये डायग्राम है। ये, ये होता है जो ऐसे टच करता हुआ स्लाइड करते जाता है locomotive के ऊपर छत पे, locomotive के रूफ पे ये लगा होता है और ये इसको टच करता हुआ जाता है यहाँ पे, और यहाँ से इसमें करंट है हमारा ओवरहेड लाइन में, और ये करंट इसी को ये ऐसे कलेक्ट करके locomotive में दे देता है। ये दूसरा डायग्राम है, ये कॉल, कोलकाता में जो ट्रामवेज यूज़ होते हैं उनके डायग्राम है। आप देख सकते हैं ये भी वही चीज़ है, पोल कलेक्टर। पोल कलेक्टर इसका ट्रॉली या पोल कलेक्टर इसलिए नाम है कि पोल की तरह ये ऐसे खड़ा होता है, ये locomotive के, ये अगर locomotive ऐसे मान लो तो locomotive के छत पे रूफ पे ये लगा होता है इस तरह का, है ना, पोल के तरह खड़ा होता है। तो ये है दो चीज़ें, ठीक है। एप्लीकेशन ट्रामवेज या ट्रॉली बसेस में यूज़ करते हैं। एक इसका खामियाँ की खामी क्या है कि ये हाई स्पीड ट्रेन्स या हाई स्पीड ट्रॉलीज या ट्रामवेज के लिए नहीं, यूज़ नहीं कर सकते हैं। वैसे भी ट्रामवेज बहुत स्लो स्पीड में चलती है, बहुत हाई स्पीड में नहीं चलती है। रीज़न क्या है कि हाई स्पीड में चलेंगे अगर तो यहाँ से कॉन्टैक्ट छूटने का डर होता है, और कॉन्टैक्ट अगर छूट जाएगा इसका तो ये करंट कलेक्शन अच्छे से नहीं हो पाएगा, समझ रहे हो, अच्छे से करंट कलेक्शन नहीं हो पाएगा तो हमारा फिर से डिस्टर्बेंसेस आएंगे। नेक्स्ट देखते हैं जो दूसरा है वो क्या है। दूसरा है हमारा बो कलेक्टर या फिर bow collector. Exactly bow collector, bow का मतलब होता है कि धनुष, है ना, बो का मतलब होता है धनुष, ठीक है। धनुष की स्पेलिंग गलत हो सकती है, आई डोंट नो, लेवल जो भी है, धनुष। अच्छा मैं सही बता देता हूँ, धनुष की स्पेलिंग ऐसी होती है, धनुष, ठीक है, धनुष। बो का मतलब होता है क्या, धनुष। धनुष के जैसा कलेक्टर होता है। अब ये डायग्राम में देख सकते हो, ये जो ऐसा इसका शेप है वो एग्जैक्टली कुछ धनुष के जैसा है, है ना, और ये यहाँ से लग रहा है ऐसा तीर लगा हुआ है, तो ये धनुष का जैसा कलेक्टर होता है, ठीक है।
इसका क्या है मतलब, अच्छा ये डायग्राम अगर आपको बनाने बोला जाए तो आप ये वाला डायग्राम सिंपली बना सकते हो। इसी का नाम बो होता है, जो यहाँ पे मेटल स्ट्रिप है ना, इसका नाम क्या होता है, बो, इसी का नाम बो है, धनुष है, ठीक है। और ये जो है, ये दो, इनका नाम है बो पोल, क्या नाम है इनका, बो पोल, ठीक है। और ये जो लगे हुए हैं ये ट्रामवेज के या फिर locomotive के छत पे लगे होते हैं। और यहाँ स्प्रिंग लगा होता है इस जगह पे, यहाँ पे क्या लगा होता है, यहाँ पे स्प्रिंग लगा होता है, जो आपको दिख भी रहा होगा स्प्रिंग यहाँ पे, जो कि हेल्प करता है क्या, ये स्प्रिंग प्रेशर बना करके, फोर्स बना करके इस वाले ओवरहेड लाइंस में इसको बो को टच करा के रखने का काम करता है, ठीक है। कॉन्टैक्ट वायर बने, कॉन्टैक्ट बना करके काम करता है। बता देता हूँ, जो इससे पहले दो चीज़ देख ली है, जो बो कलेक्टर और वो, वो दोनों जनरली हाई स्पीड के लिए यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन पेंटोग्राफ को हाई स्पीड के लिए यूज़ करते हैं हम लोग। क्यों? क्योंकि इसमें कनेक्शन टूटने का डर नहीं होता है। इसमें कनेक्शन नहीं टूटने का डर इसलिए होता है क्योंकि इसको बनाया ही जाता है वैसे ही। सबसे पहले तो इस इतना आसान नहीं होता है कंस्ट्रक्शन इसका, ये डिफ़िकल्ट कंस्ट्रक्शन होता है, बाई डायरेक्शनल होता है। हम्म। ये एक चीज़ है बो कलेक्टर का क्या है सीन कि ये बाई डायरेक्शनल नहीं होता है। रीज़न ये है कि ये जिधर ट्रेन चल रही है वो उधर ही एक ही डायरेक्शन में हो सक चल सकता है ना। बाई डायरेक्शनल अगर locomotive को इधर से इधर चलना है तो ये नहीं चल सकता है, मतलब एक ही डायरेक्शन में ये कलेक्टर कलेक्ट कर सकती है करंट को। लेकिन इसमें क्या है, बाई डायरेक्शनल होती है पेंटोग्राफ, है ना। हायर स्पीड एप्लीकेशन के लिए ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, ठीक है, हायर स्पीड एप्लीकेशन के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। अब देख सकते हैं आप लोग कि यहाँ पे दो डायग्राम बना हुआ है, ये सिंपल डायग्राम बना हुआ है जो आप बना सकते हैं अपने एग्ज़ाम में। ये ट्रेन का एग्जैक्टली डायग्राम मैंने बताया आपको। तो ये वाला अगेन जो है वो स्ट्रिप आपको सेम उसी तरह से दिख रहा है जैसा कि बो कलेक्टर में था लगभग, है ना। और ये क्या है कि ये कांटेक्ट बना करके रखता है, आर्म कांटेक्ट, ठीक है। और यहाँ पे ओवरहेड लाइन होगा ऐसा, इसमें कांटेक्ट बना करके रखेगा, समझ रहे हो आप। यहाँ पे जैसे कि इस डायग्राम में आप लोग इमेजिन कर सकते हैं, ये ओवरहेड लाइन्स है, ये कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्टर है जो कि कॉन्टैक्ट बना कर कर रख रहा है। ये जो है वो इसको हम लोग बोलते हैं अपर आर्म, इसको लोअर आर्म बोलते हैं। और यहाँ से स्प्रिंग के हेल्प से, यहाँ से स्प्रिंग के हेल्प से इसको कॉन्टैक्ट बनाने में हेल्प करते हैं। ये स्पीड चलता रहता है फिर भी ये प्रेशर बना करके इसमें टच किया हुआ रहता है, ये ज़रूरी है इसको करने के लिए, ठीक है। तो ये पेंटोग्राफ भी हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, जनरली आजकल मैक्सिमम हम लोग जो ट्रेन्स में देखते हैं वो पेंटोग्राफ ही लगा होता है।
आ जाओ नेक्स्ट देखते हैं power conversion and transmission system. जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हमारा ये है, है ना। नेक्स्ट सिलेबस में जो नेक्स्ट टॉपिक है power conversion and transmission system. Power conversion आप लोग जान चुके हैं कि कौन-कौन से तरीके का locomotive चलता है। डीसी, डीसी इलेक्ट्रिफिकेशन चलता है, है ना, डीसी इलेक्ट्रिफिकेशन चलता है, डीसी इलेक्ट्रिफिकेशन, एसी इलेक्ट्रिफिकेशन और एक कंपोजिट इलेक्ट्रिफिकेशन सिस्टम चलता है। डीसी इलेक्ट्रिफिकेशन में पिछले चैप्टर में हम लोग देख चुके हैं ये 300 से लेकर के 3000 वोल्ट तक यूज़ होता है। एसी में 15 किलो वोल्ट और 16.17 हर्ट्ज और 25 किलो वोल्ट और 50 हर्ट्ज, दो तरीके का एसी यूज़ होता है। कंपोजिट में एसी डीसी दोनों यूज़ होता है, चूँकि एसी प्लस डीसी और डीसी यहाँ basically 1.5 kilo volt and 3 kilo volt DC use होता है, और ये फिर दो एसी का जो है 15 और 25 किलो वोल्ट वो तो यूज़ होता ही होता है। तो ये दो, तीन तरीके का इलेक्ट्रिफिकेशन है। पावर कन्वर्सन की रिक्वायरमेंट यहीं पर होती है हम लोगों को कि ये पावर फाइनली हम लोगों को चाहिए होता है डीसी या फिर एसी या फिर कंपोजिट, दोनों इस तरह का, ठीक है। अब अगर इलेक्ट्रिफिकेशन हो गई, कन्वर्सन हो गई पावर की, है ना, तो हमें चाहिए कि अब सप्लाई देना होगा locomotives तक। locomotives को सप्लाई देने के लिए हम लोग को क्या करना होगा, locomotives को सप्लाई देने के लिए अलग-अलग तरीके के लिए अलग-अलग मेथड है। जैसे डीसी और एसी, बेसिकली यहाँ पे दो चीज़ें आ रही है ना, एक डीसी और एक एसी। यहाँ पे बेसिकली दो चीज़ें आ रही हैं, एक डीसी और एक एसी। तो डीसी के लिए जो डीसी इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए सप्लाई देने का जो तरीका है वो दो तरीके का है। डीसी इलेक्ट्रिफिकेशन में दो तरीके से सप्लाई किया जाता है, टू डिफरेंट वेज से। कौन सा? एक तो third raise, third रे, third and fourth rail system, ये बताता हूँ क्या है, और दूसरा क्या है ओवरहेड रेल सिस्टम। पहला देखते हैं थर्ड रेल सिस्टम क्या है, थर्ड या फोर्थ रेल सिस्टम क्या है। आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या करते हैं, जैसे ये, अ, डायग्राम देखना स्टार्ट कर दो। डायग्राम में क्या है कि ये पटरी दिख रही है बनी हुई, ये, ये एक पटरी है और दूसरा ये एक पटरी है। मैं थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूँ आपको अच्छे से दिखे, ठीक है। ये एक पटरी है और एक ये पटरी है, समझ रहे हो। इसमें क्या है, रेल चल, ये रेल है, इसमें ट्रेन को चलना है, ठीक है। ये जो नीचे वाला है, ये सपोर्ट दिखते हैं वो, उसको हम लोग स्लीपर बोलते हैं और इसको रेल बोलते हैं, ठीक है। पटरी को जो आप लोग, अ, आम चाल बोल चाल की भाषा में पटरी बोलते हैं, उसको रेल बोलते हैं, ठीक है। इसमें तो ट्रेन हम लोगों को locomotive चलना है इसमें और इसमें, लेकिन थर्ड रेल सिस्टम में क्या करते हैं, किसी एक रेल के पैरेलल एक और रेल बिछाते हैं। ये वाला रेल आप देख लो, ठीक है, इसी का नाम है क्या, थर्ड रेल, देख रहे हैं। और इसके ऊपर से डेफिनेटली एक हम लोग स्ट्रिप लगाते हैं जो कि प्रोटेक्टिव कवर होता है, ताकि इसमें तो करंट दे देना है हम लोगों को फाइनली। इसका यूज़ क्या है थर्ड रेल का वो बता रहा हूँ। इसी थर्ड रेल में हम लोग क्या करते हैं, सप्लाई दे देते हैं डीसी सप्लाई को, ठीक है।
डीसी सप्लाई को दे देते हैं और यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़े थोड़े इंसुलेटर्स लगे हुए हैं नीचे में भी, ताकि नीचे भी ग्राउंड ना हो जाए ये करंट, ठीक है। और यही करंट को कंटिन्यूअसली कलेक्ट करता है यहाँ पे चलता हुआ locomotive, समझ रहे हो आप। यहाँ पे चलता हुआ locomotive इसके, इससे करंट को, ये थर्ड रेल से करंट को कलेक्ट करता है लगातार और चलते रहता है locomotive, ठीक है। अब क्या कर रहे हैं, जैसे अब थर्ड रेल में सप्लाई तो दे दी है, लेकिन डीसी सप्लाई के लिए तो थर्ड रेल यूज़ करते हैं, लेकिन अगर रिटर्निंग पाथ हमें चाहिए तो रिटर्निंग पाथ के लिए फिर से इसी रेल को यूज़ करते हैं हम लोग, रनिंग रेल को ही यूज़ करते हैं फॉर अ रिटर्निंग पाथ। इसको इंसुलेट भी कर देते हैं ताकि थर्ड रेल को, है ना, थर्ड रेल को इंसुलेट कर देते हैं ताकि हमें कोई भी नुकसान ना उठाना पड़े, ठीक है। ये ऐसे मेट्रोज़ में यूज़ होता है जो कि सबसे पहले तो डीसी इलेक्ट्रिफिकेशन हो, दूसरी बात जो जहाँ पे ओवरहेड लाइंस की सुविधा ना हो, जैसे टनल्स में मेट्रोज़ है, अंडरग्राउंड मेट्रोज़ है, तो वहाँ पे हम लोग ये थर्ड रेल या फोर्थ रेल सिस्टम यूज़ करते हैं। थर्ड रेल तो हो गया, अब आइए देखते हैं फोर्थ रेल क्या है। फोर्थ रेल में कुछ नहीं करते हैं, यहाँ पे जैसे हमने एक और रेल, एक थर्ड रेल था ना, एक और रेल हम लोग यहाँ पे बीच में लगा देते हैं, जो कि जैसे यहाँ पे क्या किए थे, हाँ एक और रेल यहाँ पे और लगा देंगे फोर्थ रेल में, आप समझ गए। देखते हैं कैसे, जैसे ये एग्जाम्पल लिखा हुआ है यहाँ पर, इसमें क्या करते हैं, आपको थोड़ा सा इसको जूम करके दिखाते हैं हम क्या है ये। अब देखिए ये वाला डायग्राम है ना, ये डायग्राम में क्या दिखा रहा है कि ये जो पटरी है, एक ये पटरी है, एक ये पटरी है, ये तो रनिंग locomotives के लिए है, लेकिन आप देख सकते हैं इसके में साइड में एक यहाँ पटरी है और एक यहाँ पटरी है। इसको इस इन दोनों रेल्स की बात कर रहे हैं। तो ये तो थर्ड रेल की तरह है, अगर एक रेल इसको ना देखें तो, लेकिन इसमें सप्लाई भी दे दिए, चलो ठीक है। रिटर्निंग पाथ थर्ड रेल में क्या कर रहे थे, ये रनिंग रेल से ही कर रहे थे, लेकिन फोर्थ रेल में क्या करते हैं, रिटर्निंग पाथ हम लोग ये फोर्थ रेल से करते हैं। बस यही डिफरेंस है और कुछ नहीं है थर्ड रेल और फोर्थ रेल में। थर्ड रेल में तीन रेल यूज़ करते हैं, फोर्थ रेल में चार रेल यूज़ करते हैं। इसमें दो रेल्स हम लोग यूज़ करते हैं किस चीज़ के लिए, दो रेल्स यूज़ होती हैं हमारे लिए आ, रनिंग के लिए, रेल मेट्रोज़ के या फिर locomotive के रनिंग के लिए, रनिंग के लिए एक रेल यूज़ होती है सप्लाई के लिए। फोर्थ रेल सिस्टम में फिर से दो रेल यूज़ होती है रनिंग के लिए और एक रेल जो यूज़ होती है वो सप्लाई के लिए, और एक और रेल जो यूज हुई चौथा रेल, उसको हम लोग यूज़ करते हैं वापस करंट को कलेक्ट करने के लिए रिटर्निंग पाथ के लिए। ओवरहेड लाइन रेल सिस्टम क्या है दूसरा, ये नॉर्मल है, है ना, आप जिसे जानते भी हो, कुछ नहीं। ओवरहेड रेल सिस्टम से हम लोग इसको इस तरह का ओवरहेड लाइन लगाते हैं, ठीक है। और ये अगर locomotives है तो यहाँ से पेंटोग्राफ या बो कलेक्टर या ट्रॉली कलेक्टर, पोल कलेक्टर के हेल्प से इसे कनेक्ट कलेक्ट कर लेते हैं करंट को locomotive में, ट्राम में या ट्रेन में, जिसमें भी करना है, इंजन बोल दो या कुछ भी बोल दो।
यहाँ पे रिटर्निंग पाथ अगेन हम लोग यूज़ करते हैं रनिंग रेल्स को। इसको जो है ना, जिस पे ट्रेन चल रही है locomotives, इसी को रिटर्निंग पाथ की तरह यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है। और ये overhead rail system generally use होता है हम लोग को हाई स्पीड ट्रेन्स के लिए, हाई स्पीड ट्रेन्स के लिए यूज़ होता है ओवरहेड। इसी इलेक्ट्रिफिकेशन सप्लाई में क्या करते हैं, ये तो डीसी इलेक्ट्रिफिकेशन सप्लाई की हम लोग बात कर रहे थे अभी तक, है ना, जो सप्लाई सिस्टम देते हैं locomotive तक। एसी इलेक्ट्रिफिकेशन में क्या होता है, सिंपली इसका एक ही मेथड है, वो बस है कि overhead line, overhead line supply से जैसे भी हम लोग दे दें सप्लाई locomotives को, ये है एसी का मेथड, ठीक है। लास्ट देखते हैं जो इस टॉपिक, इस चैप्टर का लास्ट एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कोच wiring, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये कहीं पे मिलना नहीं है तुम्हें यार, बुक्स में भी नहीं मिलना, और मिलेगा भी तो माथा पकड़ लेगा तुम्हारा समझने में। मैंने सिंप्लीफाइड डायग्राम आपके लिए बनाया है, सिंप्लीफाइड डायग्राम बनाया है, इसे देख लो तुम समझ जाओगे ईजिली। ईजिली समझना ही है और ईजिली बनाने लायक भी होना चाहिए डायग्राम, इसीलिए कोच wiring में करते क्या है बेसिकली वो देखो। हम, चलो कलरफुल ये कलर हम लोग चूज कर लेते हैं, ब्लैक वाला। कोच wiring में हम लोग करते क्या हैं, ये किसी एक पर्टिकुलर कोच का wiring लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, पर्टिकुलर कोच का wiring दिया हुआ है यहाँ पर डायग्राम। इसमें सबसे पहले ऊपर से स्टार्ट करते हैं, क्या है, पाँच वायर यहाँ पे दिख रहा है, छः वायर है एक्चुअली अगर काउंट करोगे तो, एक दो तीन चार पाँच छः, लेकिन इन दोनों को लास्ट वाले दोनों को एक ही में कनेक्ट कर दिया गया है, इसीलिए यहाँ पे बचते हैं अब एक वायर, दो वायर, तीन वायर और एक चार, ये पाँच वायर, समझ गए। पाँच वायर में इनको पाँचों वायर को हम लोग कहते हैं कि ये ओवरहेड कोच है ना, कोच के रूफ में ये पाँचों वायर दौड़ते रहते हैं, मतलब पाँचों वायर को कोच के रूप में लगे होते हैं, हर एक कोच के रूप में, रूफ में मतलब छत पर ऊपर में ये पाँचों वायर लगे होते हैं। अच्छा, ये एक कोच हुआ, दूसरा कोच यहाँ से फिर से स्टार्ट हो जाएगा, ये पाँच वायर, पाँच तरह का वायर। अब इनको इनसे कनेक्ट करने के लिए हम लोग जो यूज़ करते हैं वो इंटरव्हीकुलर कपलर यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं? इंटर व्हीकुलर, व्हीकुलर कपलर, ठीक है, इंटरव्हीकुलर कपलर यूज़ करते हैं इन सभी को दूसरे कोच में ट्रांसफ़र करने के लिए, कनेक्शन करने के लिए। ओके, अब देखते हैं आगे इस डायग्राम में क्या दिख रहा है। सबसे पहले तो देख लो ये पांच वायर्स में बहुत छोटा-छोटा अगर दिख रहा हो फिर भी कोशिश करना जूम करके देखने की, मैं कोशिश करता हूँ आपको जूम करके ही दिखाता हूँ। सबसे पहले ये पांच वायर आपको दिख रहा है यहाँ पे, है ना, ये एक वायर, दो वायर, तीन वायर, चार वायर, और ये एक दोनों कन-, ये दोनों कनेक्टेड हैं आपस में, इसीलिए पांच ही वायर है, ठीक है। अब ये समझ आया। अब देखें आप इसको थोड़ा सा और देखना चाहें तो मैं इधर करके दिखाता हूँ पांचों वायर का नाम क्या क्या है। सबसे पहला वायर प्लस साइन से लिखा हुआ है ना, इसका नाम है पी एम। पी एम यानी कि पैरेललिंग मेन, याद रखते जाओ क्या क्या है। दूसरा वायर है नेगेटिव लिखा हुआ है यहाँ पे, दूसरा क्या है नेगेटिव। नेगेटिव का मतलब क्या है और पैरेललिंग मेन का क्या मतलब है कि जो मेन लाइन है, जैसे प्लस माइनस दो चीज़ें हैं ना, आप तो ये तो जानते हो कि किसी भी कोच में जो सप्लाई आती है हमारे वो डीसी सप्लाई आती है, तो प्लस माइनस दो चीज़ें चाहिए होंगी हम लोगों को। तो जो मेन होती है प्लस, वो ये पैरेललिंग मेन का जो मेन वायर है ये यही है, ठीक है। और इसका रिटर्निंग पाथ जो है वो ये है नेगेटिव वाला, ठीक है। तीसरा क्या है ऑन, मतलब इसमें से कुछ भी चीज़ कनेक्ट करेंगे तो वो सिस्टम ऑन होगा। फ़ैन कनेक्ट करेंगे तो ऑन होगा, लाइट कनेक्ट करेंगे तो ऑन होगा, किसी सॉकेट को कनेक्ट करेंगे तो ऑन होगा। ऑफ का मतलब है कि इससे किसी भी चीज़ को कनेक्ट कर देंगे तो वो सिस्टम ऑफ हो जाएगा। अब नीचे में दो वायर है जिसमें लाइट फ़ैन का पॉजिटिव टर्मिनल है, मतलब लाइट और फ़ैन को ऑन करने का टर्मिनल है। इधर एक के लिए एक वायर से लाइट को यूज़ कर रहे हैं, दूसरे को फ़ैन से। अब यहाँ तीसरा एक और वायर भी यूज़ कर सकते हो जो सॉकेट, चार्जिंग सॉकेट के लिए। तो यहाँ पे कितना भी वायर कनेक्ट कर दो वो एक ही में काउंट होगा, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट बस एप्लीकेशन में के लिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं और सेम ही वायर से निकाल रहे हैं। अब इसको हम लोग करते हैं थोड़ा सा जूम इन, ठीक है, वापस से करते हैं जूम इन, क्योंकि हमें देखना है क्या पूरे डायग्राम को। चलो स्टार्ट करते हैं। इसको थोड़ा सा अब रब कर देता हूँ अगर आपके लिए समझ में आ गया हो तो ये सब। अब क्या है कि ये पांचों वायर में सबसे पहले देखो किसी भी कोच में ना जो है वो किसी भी कोच में अब क्या हम लोग करते हैं, ये जो I C F and L H B दो तरीके का कोच होता है। जो आई सी एफ होता है जो कन्वेंशनल कोच है जिसका नाम है integral coach factory, integral coach factory, और एल एच बी जो होता है उसका नाम होता है लिंक हॉफमैन बुश, है ना, मॉडर्न कोचेज अब ऐसे बनते हैं। तो ये हम लोग कन्वेंशनल वाला पढ़ रहे हैं, मॉडर्न वाला हम लोग नहीं देख रहे हैं। ये कन्वेंशनल मेथड में जो यूज़ होता है उसी को हम लोग मॉडर्नाइज करते हैं धीरे धीरे चीज़ें, लेकिन बेसिक चीज़ें हम लोग पढ़ते हैं जो किसी भी चीज़ में। तो ये डायग्राम उसका है कन्वेंशनल का, मतलब आई सी एफ कोचेज़ का है। आई सी एफ कोचेज़ में क्या होता है कि बिजली आई सी एफ कोचेज़ में जो हर कोच में जो बिजली की रिक्वायरमेंट होती है वो वही कोच पूरा करता है। तो यहाँ पे हम लोग उसमें बिजली जनरेट करने का सिस्टम लगाए हुए हैं। कैसे, यहाँ पे देखो एक डायनमो लगाए हुए हैं। अब इस डायनमो का फंक्शन क्या होगा, डायनमो को हम लोग व्हील का एक्सल से, चक्का जो होगा ना, ये locomotive के चक्का का जो एक्सल होगा उससे कनेक्ट कर देंगे इसको, डायनमो को, डायनमो के रोटर को।
डायनेमो बेसिकली एक जनरेटर है, तो डायनेमो के रोटर को कनेक्ट कर देंगे तो उससे क्या होगा, बिजली जनरेट होगी। अब बिजली जनरेट होगी तो सबसे पहले तो जान लो एसी में होगी, डीसी में तो होगी नहीं, ठीक है। अब ये बिजली जो जनरेट हुई यहाँ डायनेमो से, अब इसको हम लोग डाल दिए एक तरफ, इसका पॉजिटिव टर्मिनल इधर से आता हुआ और इधर से जाता हुआ, इधर से इधर ऐसे करके यहाँ पे देखो पैरेललिंग मेन के सबसे ऊपर वाले में कनेक्ट कर दिए, कनेक्ट कर दिए कि नहीं। और दूसरा टर्मिनल इधर से जाता हुआ यहाँ पैरेललिंग मेन के यहाँ पे हम लोग नेगेटिव में कनेक्ट कर दिए। उससे क्या हुआ कि पैरेललिंग मेन में हमारा करंट दौड़ना स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे बाकी ये सब सारी सिस्टम को अभी फ़िलहाल के लिए भूल जाओ, बस इस पूरा सिस्टम को मत भूलो, सॉरी इसको भूलो, मैं बता रहा हूँ कि इसको, इसको भूल जाओ और इधर भूल जाओ, बस याद रखो ये एक चीज़। दूसरा कनेक्शन क्या है, ये ऐसा है या नहीं, मतलब क्या है कि आप समझिए कि अगर हम लोगों को चाहिए जब ट्रेन चल रही हो, ठीक है, अगर ट्रेन चल रही हो तो ट्रेन चल जब रहा होगा तो डायनेमो तो बिजली जनरेट कर रहा होगा। बस हमें चाहिए क्या कि ये एसी फॉर्म को डीसी में कन्वर्ट कर दें और पैरेललिंग मेन में दे दें, कंट्रोल करके जितना वोल्टेज चाहिए उतना का, नो प्रॉब्लम, है ना। उसी के लिए हम लोग यहाँ पे इसको सप्लाई में डाल देते हैं बैटरी, है ना। बैटरी का काम क्या है कि बैटरी चार्ज होती है पहले, फिर चार्ज होकर के ये हम लोग कोचेज में सप्लाई देते हैं। तो यहाँ पे दो बैटरी दिख रही है आपको, डबल बैटरी मेथड है ये, डबल बैटरी कोच wiring है। आपको सिंगल बैटरी भी होती है, डबल बैटरी इसलिए यूज़ करते हैं कि अगर मोर एफिशिएंसी चाहिए या फिर मोर कन्वीनियंट या कोई भी ब्रेकडाउन या किसी भी तरीके का डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए सप्लाई में हमें, तो डबल बैटरी हम लोग लगाते हैं। क्या हो रहा है अब देखो, ये एक तो सप्लाई समझ गया, मेंस में चला गया। दूसरा बैटरी का फंक्शन समझते हैं। यहाँ से देखो एक टर्मिनल इस तरह से बैटरी में गया है, दूसरा इस तरह से टर्मिनल गया है और यहाँ पे स्विच ओवर लगा है। स्विच ओवर का मतलब क्या है कि एक बार में किसी एक ही बैटरी को वो यूज़ करेगा एज ए चार्जिंग और किसी एक ही बैटरी को यूज़ करेगा एज ए डिस्चार्जिंग, ठीक है। हम लोग चाहें तो दोनों को भी कर सकते हैं डिस्चार्जिंग के टाइम पे, लेकिन चार्जिंग के लिए ये स्विच ओवर इसलिए रहता है कि हम लोग को मर्जी हो जब भी कि कौन से बैटरी को हम लोगों को डिस्चार्जिंग के लिए यूज़ करना है और कौन से चार्जिंग के लिए, तो वो ये चेंज ओवर स्विच ही बताता है। डिस्चार्जिंग का मतलब है कि कौन से बैटरी को हम लोग ये कोच के सप्लाई के लिए यूज़ कर रहे हैं और एट द सेम टाइम कौन से बैटरी को हम लोग चार्ज में कर रहे हैं। ऐसा होगा क्या कि, कि कोई एक डाउन होगा तब तक दूसरा चार्ज होता रहेगा, फिर ये जब डाउन हो जाएगा तो उसको चार्ज में लगाएंगे और इस दूसरे को हम लोग सप्लाई ले लेंगे यहाँ से, तो ये कंटिन्यूस सप्लाई रहती है, इसीलिए चेंज ओवर स्विच लगा हुआ है।
अब ये वायरिंग को थोड़ा यहाँ पे समझो, ठीक है। इस वायरिंग को समझने के लिए यहाँ पे देखो रिमोट कंट्रोल, ये क्या है, रिमोट कंट्रोल या रिमोट गार्ड कंट्रोल, रिमोट या गार्ड कंट्रोल स्विच है। मतलब ये पूरे सिस्टम को ऑफ करने के लिए, पूरे कोच को या पूरे ट्रेन को, क्योंकि पूरा ट्रेन क्या है यहाँ से कनेक्टेड है ना, ये इंटरव्हीकुलर कपलर से पूरा एक कोच से दूसरे कोच, दूसरे कोच से तीसरे कोच। अच्छा, इंटरव्हीकुलर कपलर का एक और मकसद है कि अगर किसी एक पर्टिकुलर कोच का बिजली ख़राब हो जाए, जनरेशन करने का जो मैकेनिज़्म है वो ख़राब हो जाए, तो दूसरे कोच से हम लोग बिजली ले सकते हैं, उसका भी वो भी यूज़ है इसका, है ना। तो यहाँ पे जो मैं बता रहा था आपको, ये ऑन और ऑफ, ऑफ और ऑन लिखा हुआ, ये रिमोट कंट्रोल गार्ड है, मतलब ये गार्ड कंट्रोल या रिमोट कंट्रोल स्विच लगाया हुआ है ताकि पूरे ट्रेन को, जैसे मान लो फाइनल डेस्टिनेशन में जब अगर ट्रेन पहुँच जाती है तो पूरे कोचेज की बिजली अचानक से एक ही बार में ऑफ करनी है हमें, तो किसी एक गार्ड या ड्राइवर के बगल में कोई बैठा होगा या कोई भी मॉनिटरिंग वहाँ पे आदमी होगा मॉनिटर करने वाला, वो स्विच को ऑफ कर देगा और पूरा सिस्टम ऑफ हो जाएगा। उसी के लिए इस डायग्राम को समझो कैसा है कि एक वायर यहाँ पे इसमें क्या लगा हुआ है, सॉरी, एक वायर ऑफ में लगा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे ऐसा प्लम्बर करके इस तरह का कनेक्शन है। अब ऑफ वाला जब भी ये स्विच दबाएगा उसमें क्या होगा, ये कनेक्ट ऐसा हो जाएगा, और ये ऑफ वाले के साथ जब भी कनेक्ट होगा पूरा सिस्टम ऑफ होना लगेगा। ये एक साइड में ऑफ वाला कनेक्ट हुआ, दूसरा साइड में देखो ये पैरेललिंग मेन कनेक्ट हुआ, मतलब मेन ही स्विच ऑफ हो जाएगा, मेन लाइन ही ऑफ हो जाएगा। ये काम हो गया ऑफ का। अब रहा बात कि जैसे ट्रेन खुलने वाली हो, ऑन करना है पूरे सिस्टम को, पूरे ट्रेन की बिजली को। ये दूसरा जो इसका पोर्शन है, ये जो दूसरा पोर्शन है, अब देखिए ये वाला है ना, ये इसको थोड़ा सा जूम ही करके दिखाता हूँ मैं आपको। चलो, ये जो पोर्शन है ये वाला, ये जो ये ऑफ वाला है, ऑन वाला है। अब इसको अगर कनेक्ट करेंगे तो ये दूसरा वायर इसका देखो यहाँ पे ले जा कर के ऑन में है, मतलब ये पूरा सिस्टम ऑन होगा, और इसका जो दूसरा टर्मिनल होगा वो ये मेन में चला जाएगा, मतलब मेन पूरा ऑन हो गया हमारा। इसी तरह से इधर में लाइट और फ़ैन की भी सिस्टम लगाई हुई है। लाइट, लाइट वाले वायर से हम लोग जोड़ दिए एक, ठीक है, और इसका दूसरा टर्मिनल नेगेटिव जो रिटर्निंग पाथ में है उसको ले जा कर के चले गए और यहाँ पे स्विच लगा दिए। यहाँ पे भी उसी तरह से फ़ैन वाले के लिए फ़ैन अगर जहाँ पे है वो फ़ैन वाले वायर में लगा दिए एक, और दूसरा टर्मिनल नेगेटिव वाले में डाल दिए, ये नेगेटिव वाले में, ये नेगेटिव वाला वायर है ना, तो ये रिटर्निंग पाथ में चला गया। तो ये सिंपल सा कोच वायरिंग है ये, जो कि अभी आईसीएफ कोचेज़ में यूज़ होती है। ये आईसीएफ कोचेज़ का फुल फॉर्म क्या है, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, है ना। ये थी जो कि कोच wiring थी, वो सिंप्लीफाइड फॉर्म में मैंने आपको समझा दिया। अब इसको आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो, मैं मिटा देता हूँ ये सब ताकि आपको बनाने में कठिनाई ना हो, ठीक है। नेक्स्ट पेज में देखो ये क्या है, बस वही फाइव वायर्स क्या क्या होते हैं और कौन कौन से कलर के होते हैं वो मैंने लिखे हैं। सबसे पहला जो नेगेटिव था, नेगेटिव वायर ब्लू कलर का होता है, ठीक है। नेगेटिव वायर क्या होता है, ब्लू कलर का होता है और इसको रिटर्निंग पाथ के जैसा यूज़ करते हैं। तीसरा दूसरा क्या है, लाइट जो पॉजिटिव लाइट है वो येलो कलर का होता है, ठीक है। और फ़ैन भी वही सिमिलरली उसी तरह से होगा। पैरेललिंग मेन जो होता है वो रेड कलर का होता है। कंट्रोल वायर ऑन ऑफ जो होती है, ऑन वाला ब्लैक होता है, ऑफ वाला ग्रीन होता है। तो ये था चैप्टर नंबर फोर का पूरा डिटेल कवर्ड सिलेबस कवर हो चुका है इसका। अब एक चैप्टर फाइव का दो चीज़ें तीन चीज़ें हैं उसमें टॉपिक में ज़्यादा है नहीं, उसको भी कवर कर दूंगा मैं। अगर वीडियो हेल्पफुल है तो शेयर कर दो लोगों में, बाकी बाकी स्टूडेंट्स को भी बता दो, और इसको आई होप कि आप बहुत अच्छा स्कोर कर लो इस वीडियो को देखने के बाद। नोट्स चाहिए तो नोट्स के लिए आप लोग हमें comment कर भी सकते हो और या फिर टेलीग्राम पे मैसेज भी कर सकते हो। ये है टेलीग्राम का number. And as always keep learning, keep motivated, stay tune to this channel और बहुत सारी चीज़ें सीखने के लिए। Thank you for watching, have a good day.